Hi, first of all online tarot certification course जिसका काफ़ी टाइम से काफ़ी सारे लोग वेट कर रहे हैं, वो लॉन्च हो गया है और अभी Early Bird Discount भी चल रहा है। तो मैं अपनी यूट्यूब फैमिली को यही कहूँगी कि अगर आप वाकई में कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस अपॉर्चुनिटी को ज़रूर avail करें। एंड टैरो कार्ड रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, चाहे फिर वो आपका लगन हो, सन साइन हो, मून साइन हो या फिर नाम के हिसाब से आपकी राशि हो। तो चलिए जी, कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल शुरू करते हैं। तो चलिए Scorpios, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of swords and the architect. और देखिए the architect का कार्ड बहुत ही क्लियरली किसी चीज़ को लेकर एक प्लानिंग करने की बात करता है, स्ट्रक्चर बनाने की बात करता है, क्रिएट करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहा है, जहाँ पे चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर आप अगेन मैं कहूँगी कोई चीज़ क्रिएट करना चाह रहे हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए कोई प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने वर्क प्लेस को रीडेकोरेट करना चाह रहे हैं, रेनोवेट करना चाह रहे हैं, या फिर कुछ भी you know again अपने लिए बनाना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड प्लानिंग करना चाह रहे हैं, एक स्ट्रक्चर, एक सिस्टम बनाना चाह रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए देखिए फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि कहीं इन्हीं चीज़ों को लेकर एक सपोर्टिव, एक कोऑपरेटिव एनवायरनमेंट आपको अपनी एक्सटर्नल फ्रंट से नहीं मिलता हुआ दिख रहा है और इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जो आप डिज़र्व करते हैं वो आपको नहीं मिल रहा है। और कहीं देखिए एक अनफेयर सी एनर्जीज, एक किसी तरीके का किसी लेवल का इनजस्टिस भी आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि लिटरली आपको ऐसे लग रहा है कि भाई लोगों के इंटेंशंस, लोगों के मोटिव्स आपके लिए ठीक नहीं है, वो कहीं आपके साथ you know गलत करना चाह रहे हैं, आपसे जेलस फील कर रहे हैं, आपको कहीं you know let down करना चाह रहे हैं। तो ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन ब्रॉडर लेवल पे कुछ ऐसी सी एनर्जीज आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। तो मैं आपको यही कहूँगी Scorpios कि सबसे पहली बात, ये वीकली रीडिंग है। वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं और वैसे भी देखिए नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा। तो इस वीक आप थोड़े से कॉशियस रहें, थोड़े से कॉन्शियस रहें, ब्लाइंड ट्रस्ट ना करें और जो आप कर सकते हैं आप उस पर फोकस करें, जो नहीं कर सकते हैं बियॉन्ड द पॉइंट आप उस पर इतना अटेंशन ना दें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of pentacles reverse and will, wisdom and mind.
और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक पर्सनल फ्रंट में हो सकता है आप ज़्यादा लोगों से मिल रहे हैं, ज़्यादा लोगों से इंटरेक्ट कर रहे हैं और यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीज़न हो सकता है। लेकिन कुछ के लिए देखिए हो सकता है कि आप किसी तरीके की गाइडेंस, किसी तरीके की एडवाइस या तो लेना चाह रहे हैं या ले रहे हैं, या फिर इन जनरल भी देखिए आपके लव्ड वंस के साथ कहीं आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस, बातचीत हो रही है और आपको ऐसे लग रहा है कि जो भी you know हो रहा है सरफेस लेवल के लिए वो कहीं इतना प्रैक्टिकल नहीं है, इतना रियलिस्टिक नहीं है, या फिर इसी वजह से आपका ज़्यादा खर्चा हो रहा है, कहीं मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड एक डिस्कम्फर्ट रहता हुआ दिख रहा है। एक you know आप इतना ज़्यादा अगेन मैं कहूँगी कंफर्टेबल नहीं महसूस कर रहे हैं। और अगेन कुछ के लिए हो सकता है कि पैसा आपके हाथ से जा रहा है, खर्चा आपका हो रहा है और कहीं आप बहुत ही will power, बहुत ही एक you know wisdom के साथ जो भी हो रहा है उसको डील करते हुए दिख रहे हैं। आप कहीं हार्ट और माइंड का बैलेंस रखते हुए दिख रहे हैं। आप इसी प्रोसेस में बहुत ज़्यादा एक पीस, कामिंग एनर्जीज के साथ हर चीज़ को डील कर रहे हैं, जहाँ पे बहुत एक डिटर्मिनेशन रखने की ज़रूरत है, आप डिटर्मिनेशन रख रहे हैं। जहाँ पे बहुत लव केयर दिखाने की ज़रूरत है, वहाँ पे आप लव केयर दिखाते हुए दिख रहे हैं। जहाँ पे बहुत you know logically चीज़ों को डील करने की ज़रूरत है, वहाँ पे आप लॉजिक भी रखते हुए दिख रहे हैं। और जब भी Scorpios हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं ना, तो जो भी इश्यूज़, जो भी मसले होते हैं, हम उनको बहुत ही स्मार्टली, बहुत ही अच्छी तरीके से टैकल कर पाते हैं। और आपके लिए भी कुछ ऐसा ही रहता हुआ दिख रहा है। जो Scorpios ऐसी एनर्जीज में नहीं है उनके लिए गाइडेंस है कि कुछ इस तरीके से आप चीज़ों को डील करेंगे तो जो भी छोटे-मोटे इश्यूज सरफेस लेवल पे हैं आप बहुत आसानी से उनको ओवरकम कर पाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कोला स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है स्पिरिट हैज़ अ प्लान। बहुत ही क्लियर मैसेज है कि जो भी चीज़ें इस वीक आपके प्रोफेशनल या पर्सनल फ्रंट में हो रही हैं, जो किसी लेवल पे आपको थोड़ा सा या काफ़ी बॉदर कर रही हैं, कुछ लोगों के लिए हो सकता है, हो सकता है कि इस वीक आप नहीं देख पा रहे हैं, लेकिन इन चीज़ों के पीछे कोई रीज़न है, कोई मीनिंग है, यूनिवर्स स्पिरिट का कोई प्लान है और यही चीज़ें जो थोड़ा सा अगेन आपको इस वीक बॉदर कर रही हैं वो फ्यूचर में बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज, बहुत ही एक पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में लेकर आएंगी। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मार्स का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Scorpios आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।